विकी को असल बॉलुइट के उभरते हुए स्टार है जिनके फिल्म ओरी 2019 मोस्ट प्रॉफिटेबल फिल्म थी विकी इंडस्ट्री में कई साल उसे हैं पर विकी को रेकोनाइजेशन अब जाकर मिल रहा है इस विडियो में हम आपको विकी की लाइफ और करिये से जुड़ी कुछ ऐसे फैक्ट्स बताएंगे जो साइद आप नहीं जानते हो तो अब आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा जरूर देखें किता है हां सुन मैं स्क्रिप्ट भिजवा रहा हूं यह वह तो पढ़ लेना ऐसा ऐसा वैसे मैंने का अच्छा सुन नीरेज एक बात करनी थी वह अनुराग सर कुछ कह रहे थे कि गंगा में कूच जाना कर दहां तरको स्मिंग आती है न अब वो तुम छे फुटके हो तो तुम लोग इमाजिन कर लेते पता नहीं तेहर सकता है मैंने का अब मुझे यह था डर भी लग गया कि यार फिल्म ना चली जाए मैंने का हा मतलब मतलब कर सकता हूँ ऐसे टाइप का थोड़ा कहती है और वो समझ गया तो उसने का भाई स्क्रेप भूल जा स्क्रेप बाद में पढ़ना पहले जाके स्विमिंग सीको नम्बव 1 विकी के पापा स्याम काशल बॉलुट के जाने माने एक्सन डारेक्टर है पर वो घर पर कभी भी फिल्म्स की बाद डिसकस नहीं करते हैं और विकी और उनके भाई भी कभी बी सूटिंग या फिर किसे स्टार्ट से मिलने की जिद नहीं करते थे हाला की विकी के दिमाग में बच्पन सही था कि उनको एक्टर बनना है नमबर टू विकी के पापा इंगलिक्स लेक्चरर बनना चाहते थे पर किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया और वो एक्सेंट डायक्टर बन गए इसलिए वो चाहते थे कि विकी उनका सपना पूरा करे पर जैसे विकी ने इंजिनेरिंग खतम की वो अपने पापा से पूछने चले गए कि मुझे एक्टिंग करनी है विकी ये भी जानते थे इस बात से उनके पापा का दिल तूट जाएगा पर विकी को एक्टर ही बनना था जब विकी ने अपने पापा से पूछा कि मुझे एक्टर बनना है तो विकी के पापा ने उनके एक ही सवाल पूछा कि तुम्हें अक्टर क्यों बनना चाहते हो तुम्हें लगता है कि मैं इंडेस्ट्री से हूँ तो चीजे तुम्हारे लिए ऐसान हो जाएगी विकी के पापा अपनी फैमिली से कुछ भी नहीं चुपाते थे और विकी को भी उनके स्ट्रगल के बारे में पता था कि कैसे उनको चौल में रहना पड़ता था और कितनी महनत करके उन्होंने अपने घर में सारा समान लिया था विकी ने अपने पापा से एक ही बात कही कि पापा मेरे नमबर अच्छे आते हैं मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी पर मेरे मन में हमेशा एक रिग्रेट रहेगा कि मैं आक्टर बन सकता था पर मैंने कोसिस नहीं की नमब थ्री 2009 में विकी ने ग्रेजविसन खतम करती मुमे में किसोर नमित आक्टिंग स्कूल में एडमिसन ले लिया क्योंकि विकी जानना चाहते थे कि वो सच में आक्टर बनना चाहते हैं या ये सिर्फ उनकी होबी है वहाँ चार-पाच मेहने आक्टिंग सिखने के बाद विकी स्योर थे कि उनको आक्टिंग ही करनी है नमब फोर आक्टिंग सिखने के बाद विकी ने नुराक कस्प के साथ गैंक सो वासेपूर में एस असिस्टिंग डारेक्टर काम किया नमब फाइब असिस्टिंग डारेक्टर थेटर करने के साथ साथ विकी फिल्म का आडिसन भी देते थे और वो रोज सुबा उठते और बैग में कुर्ता पिजामा और ट्रिमर रखकर आडिसन देने निकल जाते थे ट्रिमर इसलिए क्योंकि जैसे लुक की रुकाइमेंट वैसा लुक मिल जाए विकी आडिसन देने जाते और सबसे पहले पूछते अम आई फिट फॉर दा आडिसन और ये सवाल वो हमेशा पूछते थे तीन-चार साल विकी ने ऐसी आडिसन दिया फिर 2013 में विकी ने जुबान फिल्म का आडिसन दिया और वो उस फिल्म में एस लीड आक्टर के लिए कास्ट किये गए अल्ला करें उसके मोटर कार पंचर होना मंगता है हो तेरा सर नको पंचर होने को मंगता नमबर सेक्स रमन रागों में विकी को कास्ट करने से पहले अनुराकस अपने विकी को कॉल किया और कहा मैं एक फिल्म बना रहा हूँ उसमें मैं तुझे एक कॉप के लिए लेना चाहता हूँ पर मुझे नहीं लगता कि तू ये रोल कर पाएगा क्योंकि तूने ऐसी जिन्दगी कभी नहीं देखी है तेरी फैमिली बहुत अच्छी है मुझे नहीं लगता तू कर पाएगा तब विकी ने कहा ऐसा कैसा रोले सर अब तुम्हें एक करके ही दिखाऊंगा विकी का किरदार बहुत डार्क था और वो बॉल्यूट के टीपिकल कॉप की तरह बिलकूल नहीं था वो ड्रक्स करता था और साइको भी था इस किरदार को निभाने के लिए विकी ने अपने आपको पास दिनों तक कमरे में बंद कर लिया था नमब सेवन जब विकी अधीशन दिने की सोच रहे थे तब उनको पता ही नहीं होता था की अधीशन कैसे और कहा होते हैं जब भी विकी अधीशन दिने जाते वो वहाँ पहले से 1500-200 लाउन में लगी होते थे उस वख्त विकी यही सोचते थे कि यार इनको कैसे पता चल जाता है कि audition कहां कैसे होने वाला है फिर विकी ने सुचा कि मैं कैसे भी करके इनके WhatsApp गूप में घुज जाता हूँ फिर मुझे भी पता चल जाएगा कि next audition कहां है नमबर एट एक बार विकी को सौब ट्राइंग का सामने करना पड़ा था विकी को audition देने गए थे पर audition के बारे में विकी को कुछ नहीं पता था विकी को casting director ने देखते ही बोला सुनतों पहले पूसप्स कर ले विकी अल्मस्ट दो सो लोगों के सामने पूसप्स कर रहे थे विकी को लगा ऐसे होते होंगे audition फिर director ने कहा यार ये डियोडिन्ट के एड के लिए audition हो रहे हैं इसमें body होना कमपल सरी है हम बस तुम्हारे साथ थोड़ा मजाग कर रहे थे नमब नाइन जब विकी अनुराक कस्टिप के assistant director थे तो उनकी मुलका नीरज घाईवान से हुई नीरज ने विकी को अपनी फिल्म मसान के बारे में बताया जब मसान के मिकस फिल्म बना रहे थे तो उनको लगा भी नहीं था कि ये फिल्म release हो पाएगी और पैसे कमाने का तो सवाल ही नहीं उठता पर इस फिल्म को करते हुए विकी ने बहुत कुछ सीखा कि आक्टर होने के नाते आपको अच्छी कहानी का हिस्सा होना बहुत जरूरी है आप फिल्म को स्टार नहीं बनाते फिल्म आपको स्टार बनाती है मसान को क्रिटिक्स की तरप से बहुत appreciation मिला और मसान के साथ भी वही हुआ जो इंडिया में सभी अच्छी फिल्मों के साथ होता है वो पैसे नहीं कमा पाई पर मसान सिर्फ इंडिया तक सीमित नहीं रही मसान ने कांस फिल्म आवार्ड भी जीता हम बहुते मारेंगे हम समझ नहीं रहा हम बहुत मारेंगे तुमको नमबर टैन मसान से पहले विकी ने लव सब्दे चिकन खुराना और बॉंबे विल्वेट में भी छोटे छोटे रोल किये है नमबर 11 विकी को से रितिक रोसन के बहुत बड़े फैन है जब विकी 15 साल के थे तब विकी ने रितिक की डेब्यू ब्लॉग बस्टर फिल्म कहूना प्यार है देखी थी उसी वक्स से विकी रितिक के बहुत बड़े फैन हो गए थे जब Vicky को पता चला कि रिती की दूसरी फिल्म फिज़ा में विकी के पापा साथ में काम कर रहे हैं तब Vicky ने रितिक से मिलने की जित कर ली तब Vicky की पापा के असिस्टन ने Vicky से कहा कि रितिक सर उन बच्चों से ही मिलते हैं जिनने एक पल का जीना सौंग में डांस करना आता हूँ उसके बाद विकी ने तीन दितन उस सौंग में डांस करने की प्राक्टिस करने लगे और विकी ने सोच लिया था कि वो जैसे ही रितिक सर से मिलेंगे वैसे ही डांस करने लगेंगे जब वो रितिक से मिले तो रिति ने उनके साथ हैंड से किया पिक्चर्स क्लिक करवाई और विकी सोच रहे थे कि अरे ये तो डांस करने को बोल ही नहीं रहे हैं विकी अपने पापक एसिस्टन को देख रहे थे और असिस्टन्ट विकी को नमब 12 2019 में विकी करन जोहर की पार्टी में गए थे उस पार्टी में वरंधवन जोया अक्तरनबीर कपूर दिपिका पादुकोन अर्जुन मलाइका और आयान मुखर जी भी थे उस पार्टी की वीडियो सोसल मीडिया पर वारेल हो गई थी और हर जगा नियूज फैल गई कि इन लोगों ने पार्टी में ड्रग्स ली हुई थी और विकी जीस हालत में बैठे हुए थे उससे साब पता चल रहा था कि वो ड्रग्स के नसे में हैं इस पर विकी ने एक इंटर्वू में बात करते हुए कहा कि मैं उस पार्टी से पहले डिंगू की बिमारी से जूज रहा था मैं उसी दिन रिकावर हुआ था और वो वीडियो खुद खरन ने बनाई थी अगर कोई ड्रग्स की पार्टी रखेगा तो वो वीडियो क्यों बनाएगा मुझे नई पता कि नोस को स्क्रैश करने का मतलब ड्रग्स लिना होता है विकी के बगल में आयान मुखर जी थे और जैसे कैमरा आयान की तरब जाता है तो आप देख सकते हैं वो कुछ ही पा रहे हैं अब सच क्या है ये तो ये बॉलिवड वाले ही जानते हैं आपको क्या लगता है आप अपने थौट्स कमेंड बॉक्स में जरूर सेर करें नमब थर्टीन मसान में अपने रोल को नैचरल रखने के लिए विकी फिल्म की सूटिंग से पहले वारानसी गए थे विकी का किरदा डेड बॉडी जलाने का काम करता था फिल्म के डायेक्टर नीरज गाईवान ने विकी से कहा कि तुम वारानसी जाओ और बीना किसी स्वार्थ के घुमो ऐसा सोचो ही मद कि तुम्हें इस जगह से कुछ चाहिए सुरिप देखो कि यहां के लोग कैसे रहते हैं और क्या करते हैं बाद में विकी रोज सुबा घुमने निकल जाते और वो कभी कभी ए घंटे में ही आ जाते तो कभी पूरी राद में नहीं आते थे और विकी उस जगह भी गए जहां डेड बोडी जलाई जाती थी पहले विकी पांच मिनट भी उस जगह नहीं रुक पाते थे बार बाद में विकी ने ऐसी हैबिट बना ली थी वो वहां बैट कर खाना भी खा सकते थे विकी ने फिल्म के लिए 8 kg वेट भी कम किया था नमबर 14 जहां मसान के लिए विकी ने वेट कम किया था वहीं ओरी दर सर्जिकल स्ट्राइक के लिए विकी ने वेट बढ़ाया था इतना ही नहीं विकी के टूड राइट पर भी रहे थे विकी ने फिल्म के लिए मिलिटरी ट्रेनिंग और मिक्स मार्सलाट भी सीखा और सूटिंग के दरौन विकी के आर्म्स भी इंजड हो गए थे नमबर 15 बॉल्यूट के सिलेवरिटी इपनी डाइट का बहुत ख्याल रखते हैं पर विकी ऐसा नहीं है विकी को जंक फूड खाना बहुत पसंद है पानी पूरी, जलीवी, रबरी, आलू पराथा और चाइनिज डिस विकी की फेवरेट है विकी की फेवरेट है कि विकी की फेवरेट है